Hello everyone, क्या हाल चाल भाई? तो आज मैं क्वेश्चंस लेके आ गया हूँ वही exercise 3.1 का। आगे बढ़ेंगे हम क्वेश्चन नंबर 3 के बाद 4, 5 और आज 6, 7 भी कर लेंगे। तो देखो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, what can you say about the angle sum of the convex polygon whose number of sides are given. अब एंगल सम प्रॉपर्टी क्या बताई थी भाई? एंगल सम प्रॉपर्टी मतलब इंटीरियर एंगलों का सम कितना होना चाहिए, जो भी होना चाहिए, तो कितना होता है। तो हमारे पास एक फॉर्मूला था, angle sum of interior angles, कौन से? Interior angles of a polygon. कोई भी पॉलीगन के इंटीरियर एंगलों का सम कितना होता है, तो कोई भी पॉलीगन के इंटीरियर एंगलों के सम के फॉर्मूला है n into, sorry sir sorry, n minus two into one eighty, where n is number of, number of बोलो बेटा साइड्स। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, नंबर ऑफ साइड्स। तो यहां पर नंबर ऑफ साइड कितनी है? 7, यहां पर नंबर ऑफ साइड कितनी है? 8, यहां पर कितनी दी है? 10, और यहां पर कितनी दी है? एन। तो निकाल लो सबसे पहले ए के लिए एंगल सम प्रॉपर्टी। तो एंगल सम कितना हो जाएगा भाई? एंगल सम, एंगल सम कितना हो जाएगा? Is equal to N. N की वैल्यू कितनी दे रखी है? 7। तो 7 माइनस टू इंटू वन एट्टी, और 7 माइनस टू कितना होता है? 5।
Five
5 इंटू वन एट्टी कितना हो जाएगा जल्दी बताओ।
nine hundred
गुड, वेरी नाइस, बहुत शानदार, 900। तो टोटल सम कितना हो जाएगा इस पॉलीगन का, एंगल का? 900। लेकिन वो भी कैसा? इंटीरियर। बी है 8, तो एंगल सम कितना हो जाएगा? एंगल सम कितना हो जाएगा इंटीरियर एंगल का सम? साइड कितनी दे रखी है? 8। 8 माइनस टू इंटू कितना दे रखा है? 180। 8 minus two six, six multiplied by one eighty कितना हो जाएगा?
one zero four zero
पक्का पक्का एक बार कर ले। सिक्स जीरो जा जीरो, सिक्स एट जा फोर्टी एट, गड़बड़ कर दी। फोर सिक्स वन जा six plus one, one zero eight zero है, फोर जीरो नहीं है बच्चे। मल्टीप्लीकेशन में टाइम लिया करो, थोड़ा आराम से करा करो। थर्ड, थर्ड कौन सा है? 10। तो एंगल सम कितना हो जाएगा? Angle sum will be equal to 10 minus two into one eighty. 10 minus two कितना होता है मेरे प्यारे बच्चों? 8। 8 इंटू वन एट्टी कितना हो जाएगा? One double four zero, one double four zero करके देखते हैं। एट जीरो जा जीरो, एट फोर एट एट जा सिक्सटी फोर, कितना हो गया? सिक्स। एट वन जा एट प्लस सिक्स फोर्टीन, कितना हो गया? 1440। सही है सर। डी, एन। अब एन का फॉर्मूला तो एन ही था, तो एंगल सम कितना हो जाएगा एन वालों का? Angle sum is equal to N minus two into one eighty is the answer. यही आंसर रहेगा बेटा। एन की वैल्यू दी नहीं ना, एन की वैल्यू तो पुट कर रहे थे अपन इस फॉर्मूले में। अब वो पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर फोर्थ डन हो गया हमारे पास। अब है हमारे पास question number five. Question number five क्या बोल रहा है? What is a regular polygon. अब ये सवाल बहुत नॉर्मल सवाल है, लेकिन कुछ बच्चे ऐसा बोलेंगे कि रेगुलर सर सबकी साइड बराबर। नहीं बेटा, इस रेगुलर पॉलीगन की एक खास बात यह होती है कि इसकी सारी साइड के साथ साथ इसके सारे एंगल्स भी बराबर होना चाहिए। क्या होना चाहिए? एंगल्स भी बराबर। मतलब मान लो एक ट्राइंगल है तो इक्विलेटरल ट्राइंगल मतलब क्या होता है? सारी साइड बराबर, लेकिन साथ में एंगल्स भी बराबर होते हैं। या अगर मैं कहूं कि ये हमारे पास एक पेंटागन है तो इस पेंटागन के सारे साइड बराबर भी होंगे और सारे एंगल्स भी बराबर होंगे, तब जाके ये रेगुलर पेंटागन कहलाएगा, क्योंकि पांच साइड है। अगर मैं बात करूं स्क्वायर की, तो स्क्वायर की सारी साइड बराबर होती है और सारे एंगल्स भी बराबर होते हैं। लेकिन वहीं अगर मैं बात कर लूं रोम्बस की, पहले वाले लेक्चर में आपको याद होगा, इसके पहले वाले लेक्चर में मैं रोम्बस का नाम लिया था क्योंकि उसकी सारी साइड बराबर होती है, लेकिन वो रेगुलर पॉलीगन नहीं है। क्यों? क्योंकि उसके अपोजिट एंगल्स बराबर होते हैं, सारे एंगल्स बराबर नहीं होते। तो what is the definition of regular polygon? A regular polygon is nothing but जिसके सारे साइड के साथ साथ सारे एंगल्स भी बराबर हो जाए, यानी a polygon whose all angles and sides are equal, तो is called a regular,
Polygon.
a regular polygon. बहुत बढ़िया सर, समझ में आ गया। अब उसने बोल दिया भाई कि थ्री साइड वाले पॉलीगन को क्या कहते हैं, तो थ्री साइड वाले को क्या बोलते हैं?
Triangle.
बहुत बढ़िया, थ्री साइड वाले को बोलते हैं ट्राइंगल। सर फोर साइड वाले को कितना बोलते हैं? फोर साइड वाले को क्या बोलते हैं?
Quadrilateral.
Quadrilateral. गुड। अगर मैं कहूं कि नेम द रेगुलर पॉलीगन तो क्या होगा? अगर मैं कहूं रेगुलर पॉलीगन हो तो quadrilateral तो पॉलीगन में चार साइड वाला भी हो सकता है।
Square.
गुड। तो अगर ट्राइंगल की बात करें तो ट्राइंगल क्या होगा? ट्राइंगल को क्या बोलेंगे? Equilateral triangle.
Okay.
Equilateral triangle. लेकिन हमें कहना नहीं था, हम ट्राइंगल भी कर सकते हैं। तीन साइड वाला कोई भी फिगर ट्राइंगल है, लेकिन रेगुलर हो तो इक्विलेटरल, रेगुलर हो तो स्क्वायर, और सिक्स हेक्सागन।
Hexagon.
हेक्सागन, छह साइड वाला। ठीक है, हो गया, उतार लो। अब कुछ चार फिगर्स आपके पास दिए क्वेश्चन नंबर 6 में, उन चारों फिगर्स में से हमको वैल्यू ऑफ एक्स निकालनी है। तो इसके पहले आपको थोड़ी मोटी-मोटी बातें याद रखना पड़ेंगी जो मैंने बताई थी कि एंगल सम प्रॉपर्टी आपको पॉलीगन की क्या है कि n minus two into one eighty is equal to angle sum property. और एंगल सम प्रॉपर्टी में एन की वैल्यू कितनी है, नंबर ऑफ साइड्स, जितनी भी नंबर ऑफ साइड है उसको मल्टीप्लाई कर दो, माइनस करके 2 करके, आ, आंसर आ जाएगा मल्टीप्लाई 180 से करने पर। अब हमारे पास एक है quadrilateral, तो quadrilateral के इसको नामकरण कर दो, इस दुनिया का सबसे खूबसूरत नाम A B C D. A की वैल्यू प्लस बी की वैल्यू प्लस सी की वैल्यू प्लस डी की value, A plus B plus C plus D कितनी होती है मेरे प्यारे बच्चों, 360 डिग्री। अब 360 डिग्री तो ए 50, 130, 120 और एक्स, तो 50, फिर दिया हुआ है एक्स, फिर दिया हुआ है 120 और फिर दिया हुआ है 130, है ना, इज इक्वल टू 360 डिग्री। तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी क्वेश्चन नंबर पहले के लिए, दिस इज फर्स्ट, तो फर्स्ट वाले का आंसर कितना हो जाएगा जल्दी बताओ एक्स की वैल्यू।
थ्री हंड्रेड मतलब भैया इन तीनों का
पक-, एक मिनट, एक मिनट, इन सबको प्लस करोगे तो कितना आएगा, 300 पक्का, 20 20, हाँ 300।
थ्री हंड्रेड
तो x plus 300 is equal to 360 degree, तो x equal to 360 degree minus 300, x equal to 60 degree. वाह सर, पहला आंसर आ गया हमारे पास, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, 60 डिग्री। अगला सवाल बड़ा खूबसूरत, ए बी सी डी, ये है सेकंड वाला क्वेश्चन। अब सेकंड वाले क्वेश्चन के लिए मैं पहले ना एक काम करता हूँ, इस बोर्ड को चार हिस्सों में डिवाइड कर देता हूँ। तो सेकंड वाला कहाँ करूँ, यहाँ कर देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 2, अब इसमें कितनी साइड्स हैं जल्दी बताओ, चार साइड है, A B, B C, C D और डी ए।
चार
तो चारों एंगलों का सम कितना होगा, A plus B plus C plus D कितना होगा, 360 डिग्री। चारों एंगलों का सम कितना होगा, 360 डिग्री। क्या हमें एंगल डी दिया है?
नाइन
बाहर ऐसा जब भी बनेगा तो समझ लो 90, तो उसके बाजू वाला भी कितना होगा, 90 डिग्री। तो ए की वैल्यू कितनी होगी, लीनियर पेयर से, good, very nice. X linear pair वाला कंसेप्ट मैं सबसे पहले वीडियो में बना चुका हूं, सबसे पहले वीडियो में। तो ये हो गया एक्स 70 60, एक्स 70 60 और बचा कितना 90 इज इक्वल टू कितना हो गया 360 डिग्री। अब मैंने इसको करने का तरीका कैसे बताया है, अब भाई 90 को उधर ले जाओ 270, 70 को उधर ले जाओ तो कितना हो जाएगा 200, और 60 को उधर ले जाओ तो 140 बचेगा। देखो कैसे, x इज इक्वल टू पहले लेके गए 90 को, तो 360 में से 90 गए तो कितना बचा 270, और 270 में से कर लो ना यार, कुछ बच्चे ऐसे करते हैं आ, सर x प्लस, देखो इसको मैं समझा रहा हूँ, x प्लस पहले 70 plus 60 is equal to 360 minus 90, देखो 9 का टेबल पड़ रहा है तो एक कम कर दो कितना होगा 27, तो ये हो जाएगा 360 में से 90 गया तो 270, x प्लस 70 प्लस 60, अब 70 को उधर ले जाओ तो कितना बचेगा 200, तो x plus 60 is equal to 200, तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी 200 minus 60, x equal to 140 degree, step by step.
टू हंड्रेड
एक एक करके लेके चले गए। आप एक कर सकते थे, आप इन तीनों को एक बार प्लस करते और सबको माइनस कर देते, लेकिन क्या होता है प्लस करने में भी और माइनस करने में भी टाइम। तो आपने क्या करा, 9 का पता था आपको, 360 में से माइनस करेंगे 90 तो 270 बचेगा, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, फिर 70 ले गए तो 200 और 60 ले गए तो 140। आप दिमाग में करो ये चीज़। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। इसका आंसर कितना है मेरे प्यारे बच्चों, 140 डिग्री। नेक्स्ट है ये वाला, बहुत ईजी है। देखो question number 3, question number 3 देखो, क्वेश्चन नंबर 3 ये देखो, 1 2 3 4 5, पाँच साइड है, 1 2 3 4 5, 5 साइड। तो 5 साइड मतलब 5 angle, angle A plus angle B plus angle C plus angle D plus angle E की वैल्यू कितनी, 360।
Five forty.
क्यों?
We have pentagon.
N minus two into one eighty, N minus two five minus two into one eighty, five minus two three into one eighty, three into one eighty five forty. ये तो सारे एंगलों का सम कितना होगा, 540। अब नामकरण कर दो, दुनिया का खूबसूरत नाम A B C D E. E की वैल्यू निकालनी है, बी की वैल्यू निकालनी है, बाकी सब दिया हुआ। कैसे मेरे प्यारे बच्चों, ये पूरी एक लाइन है, तो ये 70, तो ये कितने का हो जाएगा लीनियर पेयर से 110, ये कितना हो जाएगा 120।
One hundred ten.
अब आ गए, अब देखो thirty x hundred ten hundred twenty x, A की value thirty x one twenty hundred and ten x equal to पाँच सौ चालीस, that is 540। X plus x Two x, good.
Two X.
अब सबको प्लस कर लो। अब मैं आपका तरीका समझाता हूँ, सबको प्लस कर लो, 120, 110, 30 कर दो। इसमें 10 प्लस करो तो 30, इसमें 30 प्लस करो तो 160, और फिर 100 प्लस कर दो तो कितना हो जाएगा 260, 280।
Two eighty.
करके देखूं, देखो,
अरे टू सिक्सटी, सॉरी टू सिक्सटी।
अरे बच्चे मेरे प्यारे बच्चे, चलो करके देखते हैं। 120, 110 और 30, 0 3 2 जा 3 प्लस 2 5 प्लस 1 6, और ये 260 तो आ रहा है यार,
बोला
260 क्या बोला था मैंने, चलो ठीक है कोई बात नहीं, 260। तो ये कितना आएगा मेरे प्यारे बच्चे, 260 इज इक्वल टू 540। ठीक है, समझ में आया। अब क्या करना है, 260 इधर गया तो two x equal to five forty minus two sixty, बताओ कितना करेंगे माइनस करने पर, अब 280 आएगा।
अब टू एट्टी।
तो पहले तूने रट लिया क्या सवाल?
नहीं नहीं
हाँ लग रहा है मुझे। तो two x equal to two eighty, पहले ही कर लिया था क्या सवाल, बोल हाँ हाँ 280। अब 280, एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, two eighty divided by two one ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, फोर ज़ा टू, जीरो ज़ा, एक्स की वैल्यू कितनी हो गई 140। सही आया अब, तो ये भी 140 का और ये भी 140 का, दोनों एंगल बराबर थे, एक्स की वैल्यू। अब क्या, क्वेश्चन नंबर 4, बहुत बढ़िया सर।
क्वेश्चन नंबर 4 में देखो पेंटागन है, वो भी रेगुलर है, सारी साइड बराबर, सारे एंगल बराबर। तो x plus x plus x plus x plus x, सारे एंगल्स का प्लस करने पर कितना आएगा?
540.
गुड, वेरी नाइस, 540। क्यों? पांचों एंगल है ना, वही ये वाला खेल लो, 540, ठीक है। तो five x equal to X equal to
540. 540 upon 5.
X equal to eighteen, eighteen.
Yeah, 108.
देखो अब कुछ बच्चे गलती करते हैं, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, अरे सर फाइव एट जा फोर्टी कर दो, नहीं, फाइव जीरो जा जीरो, फाइव एट जा फोर्टी, तो ये आएगा 108 डिग्री। हर बच्चा गलती करता है ये वाली, मैंने पकड़ ली, ठीक है। चलिए छाप लीजिए जल्दी फटाफट। ओके, तो आई होप आप लोगों ने लिख लिया होगा। अब यार एक सवाल और आता है दिमाग में, हर बच्चे के दिमाग में, जैसे सर एक quadrilateral है, मान लो एक quadrilateral, मिटा दूं उसको जरा एक मिनट, बस मैं यहीं पर समझा के अगला क्वेश्चन करवाऊंगा सेवेंथ वाला। एक quadrilateral है, तो एक quadrilateral की डायगोनल्स की वैल्यू कितनी होती है, कितनी डायगोनल्स होती हैं? तो एक डायगोनल ये, एक डायगोनल ये, तो A B C D. Sir number of diagonals in a quadrilateral कितना होगा? 2। अब एक काम करो, एक पेंटागन देख लो, उसमें नंबर ऑफ डायगोनल्स कितनी होंगी? <laughs> इसमें नंबर ऑफ डायगोनल्स कितनी होंगी पेंटागन में?
9.
5 डायगोनल होंगी। 5 करके देखें जरा, करके देखें, मैं गलत तो नहीं हूं। एक डायगोनल ये, एक डायगोनल ये, एक डायगोनल तो होगी नहीं क्योंकि एडजेसेंट साइड को प्लस करने पर डायगोनल नहीं आती, अ, अ, ज्वाइन करने पर। उसके अलावा जितनी भी साइड्स को अगर अपन, अ, ज्वाइन कर दो तो डायगोनल बनती है। अब पहले वाले से तो 2 हो गई, इस वाले से 1 2 4 हो गई, फिर कर दो इससे, इससे तो सारी हो गई, इससे भी सारी हो गई, कितनी हो गई टोटल? 5। अच्छा, हेक्सागन में कितनी होंगी? अरे चलो नोनागन में कितनी होंगी, डेकागन में कितनी होंगी? अब सवाल बड़ा गंभीर है, बताऊं बताऊं फॉर्मूला लिख लो एक फॉर्मूला लिखो, number of diagonals in a polygon, number of diagonal in a polygon, ये वाला फॉर्मूला लिख लो, बस खत्म। कितना होगा फॉर्मूला देखो, n into n minus three by two. क्या करोगे? N into n minus three by two, where n is equal to number of side, where n is equal to number of sides. अब आप करके देख लो, नंबर ऑफ साइड कितनी है? 4, four into four minus three by two, four into, uh, four into one, four one जा फोर बाई टू, टू। करके देख लो, 5 पांच side, five into five minus three by two, five into two by two, two से टू कैंसिल, कितनी बची? पांच। अच्छा, हेक्सागन में कितनी डायगोनल्स बनेंगी फिर? तो नौ बनेंगी। देखो तो हेक्सागन में कितनी बनेंगी? Six into six minus three by two, six minus three Three, six into three by two, two one जा टू, टू थ्री जा सिक्स, थ्री थ्री जा,
Three. Nine.
टोटल कितनी डायगोनल्स? नाइन। ऐसे आप नंबर ऑफ डायगोनल्स भी निकाल सकते हो। अगर आपसे पूछ लिया डेकागन की कितनी होंगी, तो सर डेकागन के निकाल के देते हैं अभी पुनीत सर, आपको कोई टेंशन वाली बात है ही नहीं। डेकागन की होंगी, अ, ten into ten minus three by two, ten into seven by two, two one जा टू, टू फाइव जा टेन, फाइव सेवन जा। अब गिनोगे थोड़ी ना तुम, अब ऐसे थोड़ी ज्वाइन करके चेक करोगे भाई, करोगे क्या? फॉर्मूला रखो, आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन उतारा जब तक ये वाला। ओके, तो अब हमारे पास अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें हमें निकालना है find x plus y plus z, और इसमें निकालना हमें y W plus x plus y plus z निकालना है, ठीक है। तो ऐसे डरो मत, इस सवाल में भी कोई डरने की बात नहीं है। देखो सबसे पहली चीज, अगर हम कहें कि इन दोनों का सम कितना है, इन दोनों का सम कितना है, इन दोनों का सम कितना है, और ये जो एंगल आ जाएगा अभी हम निकालने के बाद, तो इन दोनों का सम कितना हो जाएगा?
One eighty. One eighty. One eighty. One eighty.
वन एट्टी, ठीक है। अब ऐसे ही इन दोनों का सम कितना होगा, इन दोनों का सम कितना होगा, और इन दोनों का सम कितना होगा, है ना, क्योंकि एक लीनियर पेयर है।
One eighty. One eighty. One eighty.
तो ये थर्टी, ये नाइन्टी, तो ये कितना हो जाएगा? सिक्सटी। अब देखो ninety plus x equal to one eighty, फिर thirty plus z is equal to one eighty, और sixty plus y is equal to one eighty. नहीं समझ में आया? नहीं आया। इन दोनों को प्लस किया तो कितना आया?
नहीं, ये समझ में आ गया। आप तीनों का अलग अलग क्यों लिख रहे हो?
हम्म, अरे अलग अलग इसलिए तो लिखा कि इन दोनों का सम वन एट्टी, इन दोनों का सम वन एट्टी, इन दोनों का सम वन एट्टी। अब सुनो, x की वैल्यू निकालो, x is equal to one eighty minus ninety Is equal to x equal to one eighty minus thirty, One hundred and fifty.
ninety. ninety. one. अच्छा, वन फिफ्टी।
हाँ सॉरी, x नहीं, y, z, और y की वैल्यू वन एट्टी माइनस सिक्सटी कितना? वन ट्वेंटी।
One twenty.
अब x plus y plus z निकाल लो, यही तो पूछा था। x plus y plus z ninety plus one fifty plus one twenty कितना हो जाएगा? नाइन्टी प्लस इतना हो गया, ये तो थ्री सिक्सटी, थ्री हंड्रेड एंड sixty degree. और आपको एक बात बता दूं, इन सबको बोलते हैं एक्सटीरियर एंगल। और किसी भी ऑल द पॉलीगन, कोई भी पॉलीगन उठा लो, all polygons, in all polygons sum of exterior angle is 360 degree. थोड़ी सी इंक डाल लें, कम लग रही है मुझे थोड़ी सी, ठीक है। कितना होगा बताओ यश?
थाउजेंड।
अरे 1000 कहाँ होगा?
Sorry.
Uh, all the, uh, sum of the all the angles of the exterior angle of a polygon, सारे एक्सटीरियर एंगल पॉलीगन के कितने डिग्री के होंगे सम? 360 डिग्री। अब इसका भी होगा, ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये कितना का हो जाएगा? 360 डिग्री का। लेकिन 60 प्लस 80 प्लस 120 प्लस ये कितना हो जाएगा? देखते हैं, इन दोनों का सम, इन दोनों का सम, इन दोनों का सम, इन दोनों का, इन दोनों का भी 180, लेकिन इसकी वैल्यू नहीं पता।
वन एट्टी भैया। वन एट्टी, वन एट्टी।
तो इसकी वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे? 60 प्लस 80 प्लस 120 प्लस ये, तो एक काम करो ए बी सी डी। अब एक बात बताओ, एक quadrilateral के इंटीरियर एंगल का सम कितना होगा?
भैया थ्री सिक्सटी।
360 डिग्री। तो angle A plus angle B plus angle C plus angle D is equal to 360 degree. बहुत शानदार। 60, 80, 120 और ये, तो देखो 60 degree, 80 degree, 120 degree plus question mark. D की वैल्यू पता लगा लो, डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? D is equal to 360 degree हो जाएगा ना। कैसे? ये हो गया 140, ये हो गया 120, तो 140 में 120 प्लस कर दो तो कितना हो जाएगा? 260, और 260 इधर गया तो D is equal to 360 minus 260, तो कितना आ जाएगा? Angle D is equal to 100। अब ये आ गया 100। अब देखो इन दोनों का प्लस, तो इसको माइनस करोगे तो कितना आएगा?
वन एट्टी।
120। इन दोनों का प्लस, इन दोनों का माइनस करोगे तो कितना आएगा? इन दोनों का प्लस,
भैया वन एट्टी।
तो इसका 120 माइनस 360, इन दोनों का प्लस, तो इन दोनों का माइनस 80, 80 plus 60 plus 100 plus 120, 80 plus 60 plus 100, 360 degree.
सिक्सटी। भैया वन एट्टी।
Therefore x plus y plus z plus w is equal to 360 degree. और ये वाली लाइन नोट कर लो कि कोई भी पॉलीगन हो, मेरे को कोई मतलब नहीं है, कोई भी पॉलीगन हो, चाहे वो ट्राइंगल हो, उनके एक्सटीरियर एंगलों का सम जो होगा वो किसके बराबर होगा? 360 डिग्री के बराबर होगा। और ये अगली एक्सरसाइज में और अच्छे से एनहांस होके आएगा। तो आज करते हैं exercise 3.1 खत्म। तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो, देखते रहो PUNEET Sir Ki Pathshala। जय हिंद।
मेरे।